नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं belarus के बारे में। हाल ही में जो है आपने ऐसी बहुत सारी न्यूज़ सुनी होगी और बहुत सारे आर्टिकल्स भी पढ़े होंगे कि belarus ने एक प्लेन को जो है हाईजैक किया है। देखो, belarus की अगर मैं लोकेशन की बात करूं तो यह है इंडिया, और यहाँ से अगर हम belarus हमको जाना हो तो Pakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Azerbaijan, Georgia, Ukraine, और यहाँ पे आपको मिलेगा belarus. जी हाँ, यह है belarus, आप देख सकते हो। इसी कैपिटल है मिन्स्क, और इसके आसपास की जो कंट्री है ये है रशिया। रशिया जो है इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट नेबर है और बहुत अच्छा दोस्त भी है। belarus और रशिया के बीच में बहुत सारे एग्रीमेंट्स भी जो है आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे लिथुआनिया आपको लातविया मिलेगा, यूक्रेन मिलेगा, पोलैंड मिलेगा। अब belarus में ऐसा हुआ क्या है, हम इसकी क्यों बात कर रहे हैं? देखो, belarus में एक प्लेन को जो है हाईजैक कर लिया गया है। अब आप सोचोगे हाईजैक कर लिया है कि कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन होगा जिसने जो है यहाँ पे प्लेन को हाईजैक कर लिया है, बट ऐसा है नहीं। belarus की सरकार ने ही जो है एक प्लेन को हाईजैक कर लिया। ये प्लेन जो है ग्रीस से जा रहा था लिथुआनिया, और उसी के बीच में जो है यहाँ पे belarus में इसको रोक दिया गया। जैसे ये प्लेन belarus के स्पेस स्टेशन में एंटर हुआ, तभी जो है इसको यहाँ पे थ्रेटन किया गया। यहाँ पे जो फाइटर जेट्स हैं और उसकी जो है इमरजेंसी लैंडिंग करवा ली गई belarus में। और ये काफी थ्रेटन की बात है। आप खुद सोचो, आप किसी देश से किसी देश जा रहे हो, मान लो अगर मैं ग्रीस से ट्रेवल करूं और मुझे जाना हो हंगेरी, जब मेरा ये प्लेन मान लो सर्बिया के स्पेस स्टेशन में आता है, तो यहाँ पे जो है ये कहा जाता है कि आपको जो है इमरजेंसी लैंडिंग करवाई जा रही है कि आपकी फ्लाइट में यहाँ पे बॉम्ब है। तो आज के समय इस पूरे फ्लाइट इश्यू को लेके इसको जो है कई लोग हाईजैक कह रहे हैं, कई लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि ये एक्ट ऑफ टेररिज्म है, और इसमें काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल भी जो है पब्लिश हुए हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का है, explained how Belarus hijacked a plane to arrest a journalist. तो एक journalist को अरेस्ट करने के लिए belarus ने ये सब जो है परपंच यहाँ पे रचा था और बहुत ही गलत तरीके से एक प्लेन को लैंड करवाया गया belarus की धरती पे। तो काफी कुछ जो है हम इस टॉपिक पे जानने वाले हैं कि belarus ने किस तरीके से इस पूरे हाईजैक को कंडक्ट किया है और एक journalist को अरेस्ट करने के लिए पूरी फ्लाइट को जो है हाईजैक कर लिया है। उस journalist के बारे में भी हम बात करेंगे। तो काफी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, MM Academy App को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। तो पीडीएफ के थ्रू जो है आप प्रॉपर रिवीजन कर पाओगे। अगर हम इस फ्लाइट की बात करें तो ये फ्लाइट जो है एथेंस से उड़ान भरी थी इसने। एथेंस से ये जा रही थी लिथुआनिया। लिथुआनिया की कैपिटल है विलनस, ये आप देख सकते हो यहाँ पे इसकी कैपिटल है यहाँ पे। और इन दोनों के बीच पड़ता है belarus. 1994 में यूएसएसआर से अलग होकर बना था belarus. belarus एक बहुत ही बड़ी बॉर्डर शेयर करता है रशिया के साथ। जी हाँ, और रशिया और belarus की बहुत ही अच्छी आपको पार्टनरशिप भी देखने को मिलेगी। और जैसे रशिया में आपको प्रेसिडेंट मिलेंगे व्लादिमीर पुतिन, वैसे ही अगर हम इस देश की बात करें belarus की, तो अलेक्जेंडर जो लुकाशेंको है ये यहाँ के President हैं और ये उस समय से President है जब पहली बार 1994 में जो है belarus बना था, उसी समय से यहाँ पे जो है ये President हैं और अभी तक यानी कि 1994 से 2021 तक जो है ये President है। और संडे को एक बहुत ही बड़ा जो है इवेंट हमको देखने को मिल रहा है belarus में। यहाँ पे ये हुआ है कि एक कमर्शियल जो एयरलाइन है जो ग्रीस से लिथुआनिया जा रही थी उसको जो है जबरदस्ती लैंड करवाया गया। जी हाँ, इसको जबरदस्ती जो है belarus पे लैंड करवाया गया और यहाँ पे कारण ये बताया गया कि इस फ्लाइट में बॉम्ब है। और जैसे ही ये फ्लाइट belarus के स्पेस स्टेशन पे एंटर हुई तो belarus ने अपने जो फाइटर जेट्स हैं उनको डिप्लॉय कर दिया और इन्होंने धमकी दी कि अगर इस फ्लाइट को नहीं रोकोगे तो हम जो है इसमें बॉम्बिंग भी कर सकते हैं। उसके बाद जो है धमकाया गया और इस फ्लाइट को जबरदस्ती जो है belarus पे लैंड करवाया गया और ये सब किया गया था एक journalist को जो है यहाँ पे अरेस्ट करने के लिए। और देखो आज के समय पूरा जो वर्ल्ड है वो क्रिटिसाइज कर रहा है belarus को। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये बीबीसी न्यूज का आर्टिकल है, Western power voice outrage as Belarus accused of hijacking plane. जो यूरोपियन यूनियन है वो भी बहुत ही ह्यूज लेवल पे सैंक्शन इंपोज करने वाला है belarus पे। और सिर्फ यही नहीं, जो अपोजिशन लीडर है वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि ये कोई हाईजैकिंग नहीं है, जी नहीं, ये एक्ट ऑफ टेररिज्म है। और जो वेस्टर्न कंट्रीज के लीडर हैं उनके बीच में जो है डिस्कशन भी शुरू हो गए हैं कि हमको बहुत ही ह्यूज एक्शन लेना चाहिए belarus के अगेंस्ट में। अब ये journalist है कौन? देखो ये journalist है रोमन प्रोटेशविक। ये आप इस journalist की इमेज दे सकते हो, ये है वो journalist जिनको जो है अरेस्ट कर लिया गया है। और जो प्रेजेंट President है belarus के लुकाशेंको, उनके ये अपोनेंट भी हैं। पहले ये belarus में ही रहते थे, लेकिन 2019 में इन्होंने जो है देश छोड़ दिया था क्योंकि यहाँ पे इनको जो है डर था कि मुझ पे जो है अटैक ना हो जाए या मुझको जो है यहाँ पे अरेस्ट ना कर लिया जाए, कि इन्होंने पब्लिक ऑर्डर को जो है डिस्टर्ब किया है। और जो सरकार है, जो शासन है, उन्होंने इनका नाम जो है टेररिस्ट की लिस्ट में भी रख दिया था। और इनको ये पता था कि अगर मैं पकड़ा गया तो मुझको जो है यहाँ पे डेथ पेनाल्टी हो जाएगी। देखो वैसे ही 2020 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बाद बहुत ही डिस्प्यूट हमको देखने को मिले थे। इनफैक्ट जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन था belarus में, उसमें ही बहुत सारे डिस्प्यूट हमको देखने को मिले थे। उसके बाद जो बहुत सारे इंडिपेंडेंट न्यूज़ आउटलेट्स हैं उनमें से जो है बहुत ही कम यहाँ पे बचे हुए हैं belarus में। जो बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स हैं उनको जो है फोर्स किया गया कि आप जो है यहाँ पे अपना मीडिया हाउस बंद कर दो। अब देखो ये जो journalist हैं इनको क्यों अरेस्ट किया गया, इसका कुछ ना कुछ तो रीजन रहा होगा। जी हाँ, अगर आप देखोगे यहाँ पे तो इन्होंने एक चैनल बनाया था जिसका नाम है नेक्स्टा। तो ये फॉर्मर एडिटर है नेक्स्टा चैनल के। ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है टेलीग्राम, उसमें ये चैनल आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे कुछ इस तरीके का लोगो आपको देखने को मिलेगा। देखो ये जो journalist है ना, ये बिल्कुल अगेंस्ट में थे लुकाशेंको के।
और यहाँ पे लुकाशेंको को ये लग रहा था कि यहाँ पे जो है मेरी इंफॉर्मेशन शेयर करी जा रही है और इसकी वजह से ही जो डेमोन्स्ट्रेशन हो रहे हैं सरकार के अगेंस्ट में, वो इसी ग्रुप की वजह से हो रहे हैं। अगर आप गूगल पे सर्च करोगे ना नेक्स्ट टेलीग्राम चैनल, तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेरेंस देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर आप देखो तो 589 के सब्सक्राइबर भी हैं और काफ़ी ह्यूज लेवल पे जो है ये वर्क करता है और और belarus में ये काफ़ी पॉपुलर भी है। देखो सिंपल अगर हम इस टेलीग्राम चैनल की बात करें तो ये यहाँ पे कुछ ना कुछ कहता है। ये सिंपल यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो belarus की सरकार है वो यहाँ पे एक तरीके से डिक्टेटरशिप चला रही है। जी हाँ, 1994 से 2021 तक एक ही प्रेसिडेंट है यहाँ पे, अभी तक ना प्रेसिडेंट चेंज हुए और इसी चीज़ को लेके belarus के जो लोग हैं वो प्रोटेस्ट भी करते हैं। और ये जो journalist हैं इनको बहुत ही डर था belarus में और 2019 में ही जो है इन्होंने belarus को छोड़ दिया और यहाँ पे ये लुथेनिया में रहने लगे। और एट लास्ट अगर मैं belarus की बात करूँ तो belarus आपको जो है 158 नंबर पे देखने को मिलेगा वर्ल्ड फ्रीडम प्रेस इंडेक्स में। जी हाँ, 180 देशों में जो वर्ल्ड रैंकिंग है 2021 की अगर आप देखोगे तो belarus की रैंकिंग है 158, जो मैं कहूँगा कि काफ़ी जो है बहुत ही ख़राब है। मतलब सिंपल हम इस रैंकिंग से ये ज़रूर कह सकते हैं कि belarus में जो है जो journalist हैं उनको जो है उतनी आज़ादी नहीं है। सो अब आपके व्यू क्या है, आप क्या सोचते हो इसके बारे में, आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। ये था एंड इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।